हेलो फ्रेंज वेलकम टू मैं चानल आज हम बनाने जा रहे हैं नीव रेसिपी तो उसका नाम है पास्ता येस तो एक कंटेनर लीजिए और उसमें आप पाने डाल लीचे जितना आपको जरुरत हो और उसको अच्छे से गरम होने दे उसमें थोड़ा नमक और थोड़ा सा रि आप पास्ता डाल दे कोई भी तरह का पास्ता डाल सकते हैं मैंने दो तरह का पास्ता यूज किया है और उसके बाद इसको आप धक दे धकने के बाद इसको आप देखोगे कि ये अच्छे से बॉल हो जाएगा विदिन 5-10 निट्स और फिर उसको आप लेड़ा के उसको एक गए मेरे स्पून में तो मेरे फोक में तो आ नी रहा था बट मैने ट्राइ किया और उसके बाद वह पखडा गया है और उसके बाद मैने टच किया वह हो चुका था अब मैंने इसमें बेइब कॉन मश्रूम अनियंस और इसमें सौसेज मैंने ली है आप देख सकते हो कै और उसमें आप अनिन्स थोड़े से फ्राई होने को डाल दे और थोड़े से जब वो लाइट पिंकिश हो जाए अब जब आप देख रहे हो कि यह पिंकिश हो गए है अब इसमें आप जितने भी बचे हुए वेजीज है वह आप डाल सकते हैं जैसे की मश्रूम्स अब तक कि हलके से टॉस हो रहे हैं मैंने अपनी तब तक टोमाटो प्यूरी बना कि रख लिए थोड़ी सी अब उसको आप इसमें डाल सकते हैं और थोड़े सी मसाली जो आपको यूज करने हैं, मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े सी सोया सॉस, अब देख सक रहे हो, थोड़े सी मैंने ली है, इसमें थोड़े सी ग्रीन चिली सॉस और टमाटो प्यूरी, टमाटो प्यूरी आपका टीस्ट और अच्छा कर देगे, आप उसे आपका पास्ता फ्लेवर FULL रहेगा जो वे थोड़ सा तेस्लेस लगता है वो थेस्टवेस नहीं रहेगा के लिए और जो आपने पास्ता मेले वह ठंडा हो गिया और यसको मैंने ढाल दिय थंडा ना होने के बाद आपका पास्ता यूज करोगे तो और भी टेस्टी बनेगा आप देख सकते हो पास्ता और इसमें मैंने थुड़ी सी चीज डाल दिये बिकस चीज के साथ इसका फ्लेवर और भी इंहांस हो जाएगा आप चाहो तो इसमें चीज आड भी कर सकते हो नहीं भी यह ऑप्शनल है अब आप देख सकते हो आफ्टर गानिशिंग वो कितना अच्छा लग रहा है और ठाने बेबी वे बहुत ही टेस्टी था मैंने ट्राइ किया है आप भी से ट्राइ करो और डू लेट में नो इन मैं कमेंड बॉक्स बाई